Welcome back to my YouTube channel world literature. Last time हम लोग डिस्कस कर रहे थे paradise by toni morrison. हमने paradise का इंट्रोडक्शन और हिस्टोरिकल कॉन्टेक्स्ट जो है वो अपने प्रीवियस जो कि यस्टरडे का हमारा लेक्चर था उसमें डिस्कस किया था। आपको उसका लिंक जो है वो डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। आज जो है वो हम लोग paradise की जो summary है और इसके करेक्टर analysis सब कुछ डिस्कस करने वाले हैं। और toni morrison ने इस नावल में इस स्टोरी के थ्रू, इस paradise जो स्टोरी है इसके थ्रू हमें क्या दिखाने की उस टाइम पे सोसाइटी में जो इशू था, एक मेजर प्रॉब्लम था, क्या दिखाया है उसको भी हम लोग डिस्कस करने वाले हैं। हमें पता है कि paradise जो है वो 1998 में ये पब्लिश हुआ था। साथ ही साथ इसका जॉनरा जो है वो नॉवल मैजिकल रियलिज्म का है और इसका पॉइंट ऑफ व्यू जो है वो थर्ड पर्सन है। इसके अंदर toni morrison क्या कहती हैं, अब उस स्टोरी को हम लोग फर्दर डिस्कस करते हैं। इस स्टोरी में सिंपल टू टाउन्स हैं या फिर दो कम्युनिटीज़ हम कह सकते हैं, उनको डिस्कस किया गया है जो कि यूनाइटेड स्टेट्स में है, जो कि सिविल राइट्स मूवमेंट हुई थी उसी के फ़ौरन बाद जो है ये सेटिंग जो है वो स्टार्ट हो जाती है नावल की, या फिर नावल जो है वहाँ से toni morrison ने लिखना स्टार्ट किया था उस इवेंट के बाद। इसमें दो हमारे पास कम्युनिटीज़ हैं, एक है कॉन्वेंट कम्युनिटी और सेकंड है रूबी कम्युनिटी। ये दोनों कहाँ पे हैं? ये यूनाइटेड स्टेट्स में हैं ये कम्युनिटीज़। और उस टाइम पे इन दोनों कम्युनिटीज़ में कौन थे? ब्लैक्स। ब्लैक्स ने इन दोनों टाउन्स को फाउंड किया था और उसको इस दोनों टाउन्स को एक्सप्लोर करने के बाद वहाँ इन्होंने वहाँ पे इन्होंने ख़ुद को सेटल किया और उसके बाद इनके अंदर इनकी जनरेशन के दरमियान जो कॉन्फ्लिक्ट्स पैदा हुए उस बेस पे ये स्टोरी किस तरह से नरेट की गई है उसको हम लोग डिस्कस करने वाले हैं। हमारे पास दो कम्युनिटीज़ हैं, कॉन्वेंट कम्युनिटी और साथ ही साथ रूबी कम्युनिटी। अब ये जो कॉन्वेंट कम्युनिटी है इसमें वुमेन्स रहती हैं और जो रूबी कम्युनिटी है इसमें ब्लैक मैन मोस्टली रहते हैं। वुमेन्स भी हैं बट ब्लैक मैन के हवाले से ये ज़्यादा, क्योंकि वहाँ पे जो ऑर्डर्स हैं वो ब्लैक मैन के ही माने जाते हैं। अब इसकी स्टोरी की तरफ आते हैं और साथ ही साथ करेक्टर्स को भी देख लेते हैं। सबसे पहले स्टोरी स्टार्ट ऐसे होती है कि जो paradise की जो स्टोरी है कि नाइन अननेम्ड मैन होते हैं वो अटैक कर देते हैं कॉन्वेंट कम्युनिटी पे, या फिर जो कॉन्वेंट टाउन है वहाँ पे ये अटैक कर देते हैं। अब जो कॉन्वेंट का जो मेन वर्ड है इसको हम लोग देख लेते हैं कि ये रिप्रेजेंट किसको करता है। ये रिप्रेजेंट करता है कि एक ऐसी paradise जिसको कंस्ट्रक्ट करने में बहुत ज़्यादा कॉम्प्लिकेशंस हों, साथ ही साथ ये जो बिलोंग करती है वो फीमेल कम्युनिटी को बिलोंग से बिलोंग करती है। और कॉन्वेंट जो है एक किस्म की paradise है किसके लिए? वुमेन के लिए। उस टाइम पे जो ब्लैक वुमेन्स थी उनके लिए ये एक paradise है। यहाँ तक क्लियर हो गया हमें कॉन्वेंट का कुछ लिटरल मीनिंग। अब क्या होता है कि जब paradise novel की स्टोरी स्टार्ट होती है तो कुछ लोग होते हैं, कुछ मेल्स होते हैं जो कि अटैक कर देते हैं कॉन्वेंट जो कम्युनिटी है उस पर, कॉन्वेंट टाउन है जो उस पर।
मैन बिलीव करते हैं कि जो वुमेन रह रही हैं कॉन्वेंट कम्युनिटी में वो सिंफुल हैं, इसलिए वो उन्हें जो है वो अपनी गन से उन पर फायर करते हैं और उन्हें मारने की जो है वो कोशिश करते हैं। साथ ही साथ ये स्टोरी यहाँ पे जब स्टार्ट होती है तो क्लाइमैक्स स्टोरी का इस तरह से दिखाया जाता है। तो ये होता क्यों है, इसकी जो बैक बैकग्राउंड की स्टोरी है वो नेक्स्ट नॉवल में डिस्कस की जाती है। मीन्स के इसकी जो स्टोरी है वो पास्ट में हमें बताई जाती है। नेक्स्ट होता कैसे है कि किस तरह से ये जो कॉन्वेंट में वुमेंस हैं ये आई कैसे हैं कॉन्वेंट टाउन में, साथ ही साथ और ये जो मैन है ये क्यों बिलीव करते हैं कि इन वुमेन को जो है वो मार देना चाहिए, इसको जो है वो आगे फर्दर स्टोरी में जो है वो डिस्कस किया गया है। अब होता ये है कि जो फर्स्ट वुमेन कॉन्वेंट कम्युनिटी में आती है उसका नाम मैविस होता है। वो अपने हस्बैंड फ्रैंक से अब्यूज़ हुई होती है और एक्सीडेंटली अपने इन्फेंट चाइल्ड को भी वो किल कर देती है। उसके बाद वो आ जाती है यहाँ पे कॉन्वेंट कम्युनिटी में रूबी ओक्लाहोमा को छोड़कर, उस सोसाइटी को, उस कम्युनिटी को छोड़कर। उसके बाद ये होता है कि कॉनी नेक्स्ट करेक्टर हमारा जो है स्टोरी में वो अपनी मदर के साथ कॉन्वेंट में कम्युनिटी में रह रही होती है। फिर जो कॉन्वेंट हमारी प्लेस है वहाँ पे वो मैविस को बहुत ज़्यादा वेलकम करते हैं। साथ ही साथ कॉनी जो है वो एज अ चाइल्ड यहाँ पे आई होती है और मैरी मैग्ना जो है वो इसकी मदर होती है, इसने अडॉप्ट किया होता है कॉनी जब यहाँ पे आती है। इसके बाद सेकंड वुमन जो कॉन्वेंट कम्युनिटी में आती है वो होती है जी जी। ये यहाँ पे आती है सेकंड वुमन इस कम्युनिटी में और ये आती है एक लेजेंडरी रॉक फॉर्मेशन के लिए। उसके बाद थर्ड वुमन आती है सैनिका, यहाँ पे वो भी अपना घर जो है वो छोड़ के आ जाती है और उसकी मदर ने उसको छोड़ दिया होता है अपनी टीम में। उसके बाद नेक्स्ट जो वुमेन है इस कम्युनिटी में आती है पलास। ये एक वेल्दी हाई स्कूल टीचर है। साथ ही साथ इसका जो इसके जो इसके साथ इसकी जो फ्रेंडशिप थी वो कार्लस के साथ थी। उसने इसकी मदर डीडी के साथ जो है वो अफेयर चलाया, इस वजह से ये उसको छोड़कर जो है वो भी कॉन्वेंट कम्युनिटी में आ जाती है। अब कॉन्वेंट कम्युनिटी अगले कुछ सालों के लिए डिसजॉइंट हो जाती है, मीन्स कि उनके अंदर यूनिटी नहीं रहती, इस क्योंकि जो कॉन्वेंट की मदर थी मैग्ना उसकी डेथ हो जाती है और कॉनी जो है वो डिप्रेशन में चली जाती है। कॉनी को देन रियलाइज़ होता है कि अगर हम लोग यूनिटी नहीं अडॉप्ट करेंगे तो हम लोग जो है वो एक सक्सेसफुल कॉन्वेंट कम्युनिटी नहीं बना सकते, एक paradise नहीं बना सकते। देन इस स्टोरी को ट्विस्ट मिलता है और साथ ही साथ जो ये वुमेंस हैं वो खुद बहुत इनमें यूनिटी आ जाती है और ये एक दूसरे की सपोर्ट में लग जाती हैं। फिर ये होता है कि इसके बाद स्टोरी बैक मेन जो हमारा एक सेंटर टाउन है रूबी, वहाँ पे आती है। इसको नाइन ब्लैक फैमिलीज थी जिसने एक्सप्लोर किया था इस टाउन टाउन रूबी को, जो कि ज़िकैरी मॉर्गन था उसने किया था इसको।
found. उसके बाद एक हेवन हेवन एक स्टेट है, हेवन एक टाउन है यहाँ पे, वो भी वो अब जो है क्रम्बल करना स्टार्ट हो जाता है, मीन्स कि उसमें डिसयूनिटी आ जाती है या फिर वो स्मॉल पार्ट्स में डिवाइड होना शुरू हो जाते हैं। तो इसके लिए एक नए जो टाउन, नई कम्युनिटी को बिल्ड करने की ज़रूरत थी। तो ज़िकैर के जो ट्विन ग्रैंडसन्स हैं स्टीवर्ड एंड डीक, ये इसके ग्रैंडसन्स हैं, ये एक नया टाउन ढूंढते हैं जिसको रूबी का टाउन कहा जाता है। अब रूबी में क्या होता है कि जो ओल्ड जनरेशन है और जो न्यू जनरेशन है, इन दोनों का कॉन्फ्लिक्ट हो जाता है और जो बात है वो एक बैटल में चेंज हो जाती है। अब जब बैटल होती है तो एक रेवरेंड जो मिसनर है वो सिविल राइट्स एक्टिविस्ट है, वो यंगस्टर्स को सपोर्ट करता है, और रेवरेंड पोलियम ये अपोजिंग कंजर्वेटिव है। इसमें वुमेन्स जो होती हैं वो इसमें अनश्योर होती हैं कि वो किसको सपोर्ट करें। डोवे एंड सोन मॉर्गन, ये दोनों स्टीवर्ड और डी की वाइफ्स हैं, लेकिन ये अनश्योर हैं कि वो किस ग्रुप को जो है वो इस इस, इस बड़े सीन में, इस बड़ी बैटल में सपोर्ट करें। अब जो लीडर हैं रूबी के, वो क्या होते हैं कि इस लड़ाई से बचने के लिए वो सारा का सारा कॉन्फ्लिक्ट जो है वो कॉन्वेंट टाउन में ले जाते हैं और ब्लेम करते हैं वुमन को इसके कॉन्फ्लिक्ट के पीछे। साथ ही साथ लॉन डप्रेस जो है वो सारा का सारा प्लान जो है वो सुन लेती है स्टीवर्ड और डी का कि किस तरह से वो अटैक करने वाले हैं कॉन्वेंट टाउन पे और उन सारी वुमेंस को जो है ये उनका मर्डर करने वाले हैं। डीक जो है वो कॉनी के साथ एक रिलेशनशिप में इन्वॉल्व होता है, वो स्टीवर्ड को मना करता है कि उसे जो है उस पर फायर मत करना जब तुम उस टाउन में जाओगे। जेफ फ्लीटवुड की जो है वो पहली दफ़ा रूबी जब से टाउन बना होता है वहाँ पे पहली डेथ जो होती है वो जेफ फ्लीटवुड होता है, उसके सन की डेथ हो जाती है। वो नाइन अटैकर्स में से एक था जिन्होंने कॉन्वेंट टाउन पे अटैक किया था। अब जो कॉनी है उसको तो जब स्टीवर्ड इसकी बात नहीं सुनता और उसको भी मर्डर कर दे, उसका भी मर्डर कर देता है जब ये कॉन्वेंट टाउन पे अटैक करते हैं। अब स्टोरी यहाँ पे एंड हो जाती है। कॉनी जो है वो अपने किसी एक ऐसी जगह पे बैठी होती है, उसके हम कह सकते हैं एक रिवर लाइक, जहाँ से वो बहुत से नए लोगों को आते हुए देख रही होती है और साथ ही साथ एक ऐसी प्लेस भी होती है जिसको हम लोग Paradise कह सकते हैं। क्योंकि इस स्टोरी में यहाँ पे ये स्टोरी एंड हो जाती है। इस स्टोरी में मैजिकल रियलिज्म था, तो इस वजह से हम लोग स्टोरी के एंड को कोई जज नहीं कर सकते, क्योंकि मैजिकल रियलिज्म में कुछ भी हो जाता है, क्योंकि ये जॉनरा ही ऐसा है। इसी तरह कॉनी आफ्टर डेथ भी वो इनके एक उसकी जो Paradise, एक लिविंग वर्ल्ड में Paradise वो नहीं उसको मिल सकी थी, but in the end after death वो एक Paradise, एक ऐसी जगह पे है जो कि उसको Paradise लगती है।
मीन्स के इस स्टोरी का जो टाइटल है वो इस पर कैसे फिट होता है कि कॉन्वेंट कम्युनिटी, कॉन्वेंट जो एक टाउन था वो एक Paradise था वुमेंस के लिए, लेकिन उस Paradise को डिस्ट्रॉय कर दिया रूबीज के, रूबी के कुछ ब्लैक मैन ने। और अपनी, और यहाँ पे एक और बात toni morrison ने दिखाई है कि किस तरह से ऑपोजिट जो जेंडर है on the basis of power, on the basis of strength, किस तरह से अपने जो कॉन्फ्लिक्ट्स हैं, अपनी जो मिस्टेक्स हैं, उसको अपने ऑपोजिट जेंडर पे ब्लेम कर देते हैं, जैसे कि ब्लैक मैन ने वुमन के साथ किया। इस तरह से पोस्ट कॉलोनियल, जहाँ से पोस्ट कॉलोनियल सोसाइटीज़ में वाइट्स ही ब्लैक्स को एक्सप्लॉइट नहीं करते, ब्लैक मैन भी ब्लैक वुमन को एक्सप्लॉइट करते हैं। इस स्टोरी को यहीं पे हम लोग अपना ख़त्म करते हैं। वीडियो को लाइक और शेयर और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। Thanks for watching my channel.